इस video में हम बात करेंगे कि कैसे हमें Hollyhock के प्लांट को गमलों में रिपोर्ट करना है, उसके लिए मिट्टी का सिलेक्शन कैसे करना है, पॉट का सिलेक्शन कैसे करना है, सब कुछ जानकारी मैं आपको इस video में देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, मेरे पास Hollyhock का प्लांट है जिसको मैं आज आपको रिपोर्ट करके दिखाने वाला हूँ गमलों के अंदर। इसको मैंने सीड से ग्रो किया है अपने टेरेस गार्डन पर और आज इसको यहाँ पे ग्रो हुए पूरे 25 दिन हो चुके हैं। आप देखिए इसमें ट्रू लीव्स भी निकलनी स्टार्ट हो गई है। अब इसको हम रिपोर्ट करने वाले हैं। तो देखिए रिपोर्ट करने के लिए जो हमने मिट्टी का मिक्सर लिया है यहाँ पे पहले से हमने रेडी किया हुआ है, वो हमने कुछ इस प्रकार रखा है। तो यहाँ पे देखिए हमने टेन परसेंट तो रखा है यहाँ पे नीम की खली। नीम की खली का यूज करने से क्या होगा, मिट्टी के अंदर फंगस जैसी प्रॉब्लम हमारी कमी देखने को मिलेगी। साथ में रखी है हमने यहाँ पे सिक्सटी परसेंट गार्डन सॉइल हमने रखी है यहाँ पे, साथ ही फिफ्टी परसेंट रखा है हमने यहाँ पे अपना कोकोपीट पाउडर, साथ में फिफ्टी परसेंट रखा है हमने यहाँ पे वर्मी कंपोस्ट। ये चार प्रोडक्ट हमने अपना लिए हैं जिससे हम अपनी सोइल मिक्सर को यहाँ पे अपनी रेडी करेंगे। तो विंटर के लिए सोइल मिक्सर काफ़ी अच्छा रहेगा। आपको ये चार प्रोडक्ट आपको ले लेने हैं, इस मात्रा में ले सकते हैं, कुछ कम ज़्यादा अपने हिसाब से आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार प्रोडक्ट लिए हैं, तो इनको अच्छे से मैं मिक्स कर लेता हूँ। तो देखिए Hollyhock का प्लांट हमारा विंटर प्लांट है, तो इसलिए हमें विंटर के हिसाब से अपना सोइल मिक्सर रेडी करना है। तो देखिए सोइल मिक्सर मैंने पहले रेडी कर लिया था। अब बात करते हैं पॉट सिलेक्शन की। तो देखिए दोस्तों Hollyhock का प्लांट जो होता है हमारा वो तीन से चार फुट तक की लंबाई तक चले जाता है। तो इसके लिए जो हमें पॉट का सिलेक्शन करना है वो आठ इंच से लेकर बारह इंच के गमले का सिलेक्शन कर सकते हैं। और याद रखें उसमें हमारे ड्रेनेज होल होने चाहिए ताकि एक्स्ट्रा वाटर हमारा इन ड्रेनेज होल से बाहर निकल जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने नौ इंच का यहाँ पे अपना गमला सेलेक्ट किया है। आप चाहे आठ इंच का गमला ले सकते हैं, दस इंच का ले सकते हैं, बारह इंच का ले सकते हैं। अब इस गमले के अंदर सबसे पहले अब मैं कर क्या रहा हूँ, इसे नीचे मैं सूखी पत्ते बिछा रहा हूँ ताकि जो एक्स्ट्रा वाटर हमारा जो है वो निकल तो बाहर जाए ड्रेनेज होल से, पर जो क्या है मिट्टी है इसमें होल्स हमारे काफ़ी ज़्यादा है। आप एक से दो ड्रेनेज होल वाला गमला सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें काफ़ी सारे ड्रेनेज होल है, इसलिए मैं इसमें नीचे अपने सूखी पत्तियाँ बिछा रहा हूँ और उसके बाद मैं अपना इसमें मिट्टी का मिक्सर को फिल कर लेता हूँ। तो देखिए सोइल मिक्सर को मैंने अपने pots के अंदर यहाँ पे फिल कर लिया है। बाकी जो सोइल मिक्सर रहेगा उसको मैं अपने बदर गमलों के अंदर फिल कर लूँगा। तो देखिए दोस्तों मैंने अब सोइल मिक्सर को अपने pots के अंदर फिल कर लिया है। अब सबसे पहले मैं अपने pots के अंदर जो मैंने सोइल मिक्सर फिल किया है उसमें थोड़ा स्पेस बनाऊंगा ताकि जो मैं अपना यहाँ पे प्लांट लगाऊंगा अपना Hollyhock का उसको ईजिली ट्रांसप्लांट कर सकूँ। अब बात करें दोस्तों, देखिए जो हमारा Hollyhock का प्लांट है उसको मैंने सीड से ग्रो किया था। अब इसको जो हमें अपनी जो सीड से मैंने ग्रो किया था पॉली बैग के अंदर, इसको मैं ऐसे बाहर निकाल लेता हूँ किसी टूल की सहायता से, या ईजिली आप अपने हाथों से इसको बाहर निकाल लीजिए। बस ध्यान रखिए जो डैमेज ना हो इसकी हमारी रूट्स, तो इस तरह से आपको इसको निकालना है इसकी रूट्स डैमेज ना हो। तो इसको देखिए मैंने बाहर निकाल लिया है मिट्टी से। आप देखिए साइड साइड से मैं थोड़ी मिट्टी साफ़ कर लेता हूँ और सिर्फ जो रूट वाली मिट्टी है उसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ।
और अब मैं अब जो मैंने अपने प्लांट है उसको मुझे अपने गमले के अंदर यहाँ पे रिपोर्ट कर देना है। जो हमारी रूट्स वाली मिट्टी है उसको अपने गमले के अंदर आराम से हमने जो स्पेस बनाया था उसके अंदर यहाँ पे प्लेस कर देना है। और चारों तरफ से हमें जो अपनी मिट्टी है और जो अब गमले की जो अपनी मिट्टी है उसके इसको टाइटली आपको प्रेस कर देना है ताकि जो हमारा प्लांट सीधा रहे। क्योंकि इसमें हम अभी वाटर देंगे, पानी देने के बाद क्या होता है जो हमारा प्लांट है वो तिरछा हो जाता है, कुछ इस साइड वो गिर जाता है। तो आपको अपने हाथों से अच्छे से प्लांट की चारों तरफ जो मिट्टी डाल के इसको दबा देना है टाइटली ताकि प्लांट हमारा सीधा रहे। और ऊपर से इसमें जो मेरी एक्स्ट्रा मिट्टी है जो मैंने सोइल मिक्सर रेडी किया था उससे ही मैं इसको कवर कर देता हूँ। अब देखिए हमने अपने प्लांट को अपने pots के अंदर लगा दिया है। अब इसमें हमें करनी है वाटरिंग। तो देखिए दोस्तों, हमें फर्स्ट टाइम अपने pots के अंदर अच्छे से हमें वाटरिंग करनी है ताकि हमारी जो सोइल मिक्सचर है अच्छे से हमारी वो वेट हो जाए, यानी गीली हो जाए, ताकि हमारा जो प्लांट है उसको प्रॉपर टाइप में हमें मॉइस्चर मिल जाए और प्लांट हमारा अच्छे से ग्रो करे। पानी देने के बाद हमें इसे डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है, दो दिन तक हमें इसे शेडेड एरिया में रखना है जहाँ पे सनलाइट कम आती हो। उसके बाद दो दिन बाद हमें इसे डायरेक्ट सनलाइट में रख देना है। और फिर मैं आपको अपनी नेक्स्ट video में आपको बताऊंगा कि इसकी केयर कैसे करनी है, ज़्यादा फ्लावरिंग कैसे लेनी है, fertilizer क्या देना है, सब कुछ जानकारी मैं अपनी आने वाली नेक्स्ट video में आपको बताने वाला हूँ। तो।